दोस्तों, पिछले तीन दिनों से बेयर्स मार्केट को गिराने की कोशिश में, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये चार्ट कह रहा है, देख लीजिए। मंडे का कैंडल NIFTY नया हाई बनाता है 410 का, वहां से गिरते हुए 260 के आसपास बंद देता है। कल का दिन ऊपर जाने की क्लोज कोशिश करता है, पांच पॉइंट ऊपर जाके क्लोज देता है, वहीं पे ऊपर गया फॉल। आज का दिन 441 का नया हाई बनाया, फिर से बेयर्स कंट्रोल में आए और 322 के आसपास क्लोज दिया। मेरा आपसे सवाल है दोस्तों, क्या कल एक्सपायरी के दिन ब्लड बाथ हो सकता है? क्या कल बेयर्स अपने आ, इरादों में कामयाब हो सकेंगे? क्या कल बेयर्स मार्केट को गिरा सकेंगे? आपका क्या ख्याल है? जरूर मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। Will it fall, fall big, huge fall और it will go up? What is your thought? एक बार मुझे दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताना। चलिए, तीन इंपॉर्टेंट level trading के लिए। अगर कल का trading में प्लान कर रहा हूं तो दोस्तों आज का हाई, आज का हाई NIFTY ने यहाँ पे बनाया 23,441। आज का क्लोज मेरे दोस्तों यहाँ पे NIFTY ने दिया है 23,322 और आज का लो बना हुआ है 22,295। दोस्तों आज का कैंडल कोई भी देख के बता सकता है कि it is a bearish hammer candle. आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हो, करना है तो it is a bearish hammer candle. Bears अपनी ओर से पूरी ट्राई कर रहे हैं मार्केट को गिराने की। अगर मैं ये मानता हूं कि अगर कल का जो लो था, जो था 23,206, कल अगर NIFTY इसके नीचे 5-10 मिनट सस्टेन करता है तो फिर हमें एक बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर NIFTY को बुलिश भी जाना है तो यहाँ पे तीन तीन कैंडल के बीच जो बड़े बड़े से बुलिश गैप NIFTY छोड़ के गया है उसको भरना अभी भी बाकी है दोस्तों। चलो बड़ा गैप है, बहुत बुलिश है, सुपर बुलिश है, एटलीस्ट 50% फिल अप करो, नहीं तो पूरा पूरा फिलअप करो दोस्तों। और पूरा फिलअप करेगा तो 23,000 तोड़ के 22,904 तक जा सकता है। और दोस्तों ऐसा ही एक तीन कैंडल के बीच में गैप यहाँ पे भी बढ़ा हुआ है, फिफ्थ जून, सिक्स जून और सेवन जून के बीच। तो कहीं ना कहीं NIFTY को अभी भी ये गैप भी भरना है जो कहीं ना कहीं बन रहा है 22,679 के आसपास। तो नीचे गिरने के लिए काफी काम बाकी है दोस्तों। हाँ, यहां तक भर के फिर नया हाई बनाए तो अच्छा लगेगा। कल के लिए मेरी प्लानिंग यही रहेगी, यही हमारे लेवल्स रहेंगे।
ऊपर की तरफ अगर आज का जो क्लोज है वो ब्रेक कर देगा तो twenty three twenty two thousand four forty three के आसपास का एक level प्लान करेंगे। नीचे पहला level हमें मिल रहा है आज का लो twenty two thousand two ninety six, उसके बाद twenty two two zero four, twenty three zero sixty six, twenty two nine zero four और twenty two six sixty five. ये level है दोस्तों, डेली चार्ट के अंदर है, बड़े बड़े से गैप अभी भी फिलअप करना बाकी है। आपको ये वीडियो कैसा लगा? और मेरे दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो तीन कैंडल के बीच की स्ट्रैटेजी वाला, ये तीन कैंडल के बीच का गैप का जो स्ट्रैटेजी है, उन्हीं को फॉलो करके आज मैंने banknifty से सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज का प्रॉफिट कमाया है। हाँ, मेरे पीएनएल के वीडियो में आपको नाइन थाउजेंड दिखेगा, क्योंकि ओवरऑल मेरा कैरी फॉरवर्ड में सात हजार का लॉस था, उसके बाद नाइन थाउजेंड का प्रॉफिट है, तो सिक्सटीन थाउजेंड कहीं ना कहीं इसी स्ट्रैटेजी ने मुझे कमा के दी है। आज का पीएनएल का वीडियो भी जरूर देखना, उसको भी मैंने रिवील किया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखे बिना कहीं मत जाना। मिलता हूँ अगले वीडियो के अंदर, बहुत बहुत शुक्रिया।